पूर्व क्रिकेटर और पंजाब कॉंग्रिस के पूर्वध्यक्ष नवजोज सिंग सिद्धू इस गंतंत्र दिवस यानी 26 जन्वरी को रिहा हो जाएंगे रिपोर्ट्स तो इसी ओर इशारा कर रही है दरसल बताया जा रहा है कि सिद्धू का नाम 59 कैदियों की संभावित लिस्ट में शामिल है जिन्हें गंतंत्र दिवस पर माफी के योग्य माना गया है ऐसे में 1988 के रूट रेज मामले में आठ महीने की जेल की सजा काटने के बाद सिद्धू के रिहा होने की संभावना बन रही है रिपोर्ट्स में सूतरों से मिली जानकारी के अनुसार 26 जनवरी को बंदियों की रहाई के लिए तैयार की गई प्रस्तावित लिस्ट पर कैबिनेट बैठक में चर्चा होगी कैबिनेट की हरी जन्डी मिलने के बाद नामों को राजिपाल के पास मंजूरी के लिए भेजा जाएगा बताया जा रहा है कि रिहाई किये जाने वाले संभावित कैदियों के लिस्ट में वो कैदि भी शामिल हैं जिन्होंने अपनी सजा पूरी कर ली है लेकिन जुर्माना भरने में अस्मर्थता के कारण जेल में थे कुछ कैदि ऐसे भी हैं जो अपनी जेल की 60-70% अवधी पूरी कर चुके हैं और अच्छे आचरन की वज़से नाम भेजा गया है बतादे की नवजोत सिंग सिद्धु को 1988 के रोड रेज मामले में मई में सुप्रीम कोट ने एक साल की सजा सुनाई थी सिद्धु ने 20 मई को कोट के सामने सरंडर कर दिया था और उन्हें पटेयाला सेंट्रल जेल में फेज दिया गया था सिद्धु को कलर्क के तौर पर जेल के कामकाज की जिम्यदारी सौंपी गई थी और उनका आचरन अच्छा पाया गया उन्होंने जेल में नियम होने के बावजूद भी कोई छुट्टी तक नहीं ली जो रियायत के लिए उनकी दावेदारी मजबूत कर रही है बतादे की पंजाब कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष नवजोज सिंग सिदू पिछले विधान सवाजुनाव में अपने निर्वाचन छेत्र अम्रिसर पूर्व से हार गए थे नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस्स न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है जून्स 24